एक तो फरद भावी ने मुझे सही फसाया है तुम्हें मेले पर ले जाने की गिमत पते नहीं कब तत चुपाता रहूँगा मैं तुम्हारा ठीक है भई एक प्रण में कॉल बैक करता हम तुम्हारा बैठे बैठने नहीं आई मैं दो टोप बात करने आई हूँ चले जो भी करने आई है बैठ तो जाएं सांस ले ले अब पानी लाओ आपके लिए अच्छा मैं लेकर आ रहा देखो भई वली तुमने तो अपना पूरा बच्पन जाने समन के साथ गुजार रहा है हैं और तुम्हारी किसमत कि आगे भी तुमने जिन्दगी उसी के साथ ग खुश थी ना हूँ होने की कोशिश तो की थी मैंने लेकिन तुम्हारे भाई मुझे खुश होने थे तो बह खुश हो ना अब ऐसी बात नहीं है इस घर में सबसे ज्याद बस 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 इस से आगी ली लगास भूलना सब पक्वास हैं सब जूट आई देखें इतना तुम्ह मुझे पता है कि आपका मसला पुपो के साथ है लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आप सारा गुस्ता जमाल पर पर उतार देंगी। है अलल एलान उसने खाने की टेबिल पर सबके सौम ने ये कह दिया कि आज से घर की जम्हेदारी फुपो की हुई और मैं मैं वो करूंगी जो फुपो कहेंगी ये कांगा इंसाफ है भाई तो ये तो अच्छी बात है ना आप सकून से बैठके काए अच्छा तो चलो भई ठीक है फिर मैं भी तुम्हारे खांदान में से कोई ताया, चाचा, मामा, फुपा, खालू बुला लेती हूँ और कहती हूँ कि ठीक है आप दुकान की बागडॉर समाले और हमारे घर के मर्ड बैठके बस खाएंगे घर में कैसी बाते करनी हैं भाबी, इतनी मेहने से कारोबार यहां तक पहुँचा है और इसमें सबसे ज्यादा मेहने जमाल भाई किये, ऐसे कैसे किसी को भी दे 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 यही तो समझाने की कोशिश कर रहे इतनी देर से मैं तुम्हें अरे इतना साथा तू जब इस घर में आई थी, हैं, कब से इस घर की बागदोर समाल दूए हूँ है और अम्मी के बाद नहीं हक मेरा है, और वो खाब में आके मुझे कहती रहती है तो फिर मैं अपनी घर गरस्ती कैसे किसी घर के हवाले कर दो वो भी उस के हवाले है, जो के महमान मन कर आई, और अब घर की मालकन मन की बैठी अब आप अपनी दलीर ऐसे देंगी तो मैं क्या ही कह सकता हूँ अरे कम से कम इतना तो कर सकते हो ना, कि अपने भाई के कानों में ये बाट डालो, जमाल को समझाओ, कि ये सब ठीक नहीं है और वो मेरी सुन लेंगे ना अरे क्यों नहीं सुनेंगे, देखो वलीर, पहले भी इस घर में बहुत सारे मसाइल ऐसे आए हैं जो तुमने बहुत करीब से देखें और उनता हल पी तलाश किया मुझे पता है कि तुम नसीर की तरह मसाइल से भागने वाले नहीं हो या तुमने वासेफ की तरह नहीं किया कि अपनी बीवी की बातों में आकर उसकी पट्टी पर सलना शुरू हो गया तुमने उन मसलों का हल ढूंडा है क्यों नहीं कर रहे भावी मुझे से ज़्यादा आप इन चीज़ों को समझती है अई यही तो मसला है अरे अजरा तो दुन्या के सामने बुरी है जूटी है अरे सबको तो छोड़ दो जमाल कभी मेरी बात पर अदबार करेगा या मेरी बात मानेगा कभी भी नहीं मानेगा मेरी बात अरे कम से कम इतना कर दो उसको सिर्फ यह समझा दो कि घर के मालिक में और महमान में बहुत फर्क होता है उसके बीच एक लब भी लाइन होती है जो आप क्रॉस नहीं कर सकते अरे देखो ना पुरे घर का इंतजाम उसके हवाले कर दिया जो महमान मन के आई थी डाइन अरे समझाओ अपने भाई को अरे बीवी की नहीं सुनेगा लेकिन कम से कम अपने भाई की तो सुनेगा ना उसको यकीन करेगा वो बाभी मेरी और जमाल भाई की एज में बहुत डिफरेंस है बैं उसके बात नहीं कर सकता अरे कौन सी किताब में लिखका है कि छोटे अकल की बात नहीं कर सकते और सिर्फ बड़े ही अकलमन है लेकिन रहने हो भईया तुम से नहीं होगा आए लाँ मैं कहा बस गई ये किस खांदान में पसा दिया मेरी मारे मुझे